Hello friends, welcome to your own channel Study Blaster and my name is Dinesh Arya. Factual description की सीरीज़ में हमारा आज ये सातवां लेक्चर है। इससे पहले के छह लेक्चर आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाकर फैक्चुअल डिस्क्रिप्शन की एक पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर वो सभी लेक्चर आप देख सकते हैं। ऊपर आई बटन में आपको उसका लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ से भी आप जाकर जो है पूरी फैक्चुअल डिस्क्रिप्शन की प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। तो चलिए सातवां जो हमारा आज का लेक्चर है वो क्या है, तो क्वेश्चन क्या है वो पढ़ लेते हैं पहले। Students union was formed in your school, different portfolios were given to the students, write the function of the students of different portfolios in about hundred words. और ये जो है आपके सीनियर सेकेंडरी एग्जाम 2013 का, यानी कि 2013 में ये आया हुआ क्वेश्चन है। तो किस तरह से आपको ये लिखना है उसके ऊपर हम बात करते हैं। तो Student's Union है, तो last Monday students union was formed in my school, यानी कि पिछले सोमवार को मेरे विद्यालय में विद्यार्थियों के एक संगठन का गठन किया गया। Different portfolios were given to the students, अलग अलग विभाग जो है विद्यार्थियों को सौंप दिए गए। Each portfolio was to do different function, they were as follows. और हर एक विभाग जो था उसको अलग अलग कार्य करने थे, जो कि इस प्रकार से थे। वॉज टू के साथ करना था, इस तरह से हम सेंटेंस को बनाते हैं वॉज टू do. देखिए है ना, ये मैंने आपको समझा रखा है वीडियोज़ में, तो वहाँ आप टेंसेस की लिस्ट में आप इसको देख सकते हैं। आगे देखिए, the president of the union will work as the head, यानी कि संगठन का जो अध्यक्ष है वो मुखिया के रूप में कार्य करेगा। He will keep watch on the function of all other portfolios, वह दूसरे सभी विभागों के कार्यों पर भी नज़र रखेगा। इसी तरह से education minister will look after the educational facilities, यानी कि शिक्षा मंत्री शिक्षा सुविधाओं को देखेगा। If there are vacant periods he will manage it with the help of the senior students. अगर कोई पीरियड खाली होता है तो वह सीनियर स्टूडेंट्स की हेल्प से व्यवस्था करेगा। Defence minister will keep watch on the security of the students and their articles like books, tiffin, bicycles etcetera. और जो रक्षा मंत्री है विद्यार्थियों की तथा उनके सामान जैसे कि उनकी बुक्स हो गई, उनके टिफ़िन हो गए, उनके साइकिल्स हो गई एक्सेट्रा, जो उनकी चीज़ें हैं उनकी सुरक्षा पर नज़र रखेगा। Home minister will maintain the law and order of the school, he will be responsible for the peace and harmony among the students. गृह मंत्री विद्यालय की कानून व व्यवस्था को बनाए रखेगा, वह विद्यार्थियों के बीच में शांति और मधुर संबंध के लिए उत्तरदायी होगा, यानी कि रेस्पॉन्सिबल होगा। और लास्ट लाइन जो है हमारा वो देख लीजिएगा यहाँ पर, on this way it is hoped that it will work successfully. इस प्रकार से आशा की जाती है कि यह सफलतापूर्वक कार्य करेगा। अब हमारा जो अगला डिस्क्रिप्शन होगा वो होगा मेरिट्स ऑफ सिटी लाइफ, और बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए जो है तैयार रहें। और अगर आप इस नेक्स्ट वीडियो के लिए तैयार रहेंगे तो उसके लिए आपको ये करना है कि आपको चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना है और साइड में एक बेल आइकन दिया हुआ होगा उसे प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि जैसे ही नेक्स्ट वीडियो आएगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन बहुत ही जल्दी से मिल जाएगा। Thanks a lot for watching this video.